नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों 19 नवंबर को बड़ा गुरुवार है। ऐसे में तुला राशि वाले जातकों के जीवन में भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से विशेष लाभ होने वाला है और धन दौलत की प्राप्ति होने वाली है। आपके जीवन की सारी समस्याओं से, पैसों से जुड़े आर्थिक तंगियों से आप लोगों को छुटकारा मिलने वाला है और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके कुंडली के ग्रह गोचर को काफी अनुकूल बनाया जा रहा है और जीवन में लाभ कमाने के मौके भी आपको प्राप्त होने वाले हैं, जो आपके जीवन की परिस्थितियों को समझने के साथ साथ आर्थिक तंगियों को दूर करने में भी आपका सहयोग करने वाले हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सके। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कार्यक्षेत्र में आपके किस्मत का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपकी लॉटरी लग सकती है, समाज में मान सम्मान बढ़ सकता है, आपके वैवाहिक जीवन में खुशियां आ सकती हैं, आपको संतान की ओर से कोई उपहार या कोई बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। किस्मत चमकने के कारण आपके सभी कार्य पूरे पूरे होंगे, समाज में मान सम्मान बढ़ सकता है, ऑफिस के क्षेत्रों में पदोन्नति मिल सकती है, व्यापार व्यवसाय में चली आ रही परेशानियां भी दूर होंगे, आय के नए स्रोत स्थापित होंगे, प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता को प्राप्त कर सकते हैं, व्यवसाय व्यापार में उन्नति हासिल होंगी, कानूनी मामलों में आपको सफलता मिल सकती है और विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति हो सकती है। पैसों के मामले में आपको थोड़ा सा विचार करने पर फायदा हो सकता है, रुको हुआ पैसा भी वापस मिल सकता है। आपके खर्चों और पैसों को हर जगह हर तरीके से बिल्कुल बारीकी से समझने की अवश्य कोशिश करें। व्यापार व्यवसाय में आपको खुशियों की प्राप्ति होंगे तथा कार्य क्षेत्र में सोची समझी रणनीति भी आप लोगों के काम आ सकती हैं। आप लोगों को अपने जरूरी कार्य समय से निपटाने में सफलता हासिल होंगी। शनिदेव जी की कृपा से आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे, कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होंगे, आपको आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। तकनीकी क्षेत्र में आप अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। रिश्तेदारों से आपको धन दौलत की प्राप्ति होंगी। आपकी किस्मत अचानक से पलट सकती है और किसी भी कार्य, व्यापार, व्यवसाय या नौकरी इत्यादि को लेकर उन्नति भी अचानक से प्राप्त होंगे। शनिदेव जी की विशेष कृपा भी आपको मालामाल कर सकती हैं। आपको नौकरी के क्षेत्र में, बिजनेस के क्षेत्र में अच्छी सफलता भी मिल सकती है। आप किसी मंदिर में दर्शन करने के लिए जा सकते हैं। मानसिक रूप से परेशानियां भी कम होंगी। आप लोगों को शनिदेव जी की कृपा से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आपके मेहनत के अनुसार फलों की प्राप्ति होंगी। नए व्यापार के सिलसिले में किसी यात्राओं पर जाना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ रिश्तों में मधुरता आ सकती है। आप आपको जीवन में लगातार खुशियों की प्राप्ति करने के मौके भी प्राप्त होने वाले हैं। व्यापार व्यवसाय को लेकर मन में चल रही किसी भी प्रकार की कोई भी स्थितियों में सुधार हो सकता है। जीवन साथी के साथ रिश्तों में काफी सुधार होंगे। आपको संतान की संतुष्टि की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में भी आपको जमकर खुशियों की बरसातें हो सकती हैं। आपके लिए यह समय बेहद ही खास रह सकता है। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में किए गए प्रयास सफल होंगे। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की विनाशकारी शक्तियों का नाश हो सकता है। आपको भारी धन लाभ हो सकते हैं। बच्चों की ओर से कोई शुभ समाचार मिल सकता है।
आपके हर कार्य में परिवार का साथ मिल सकता है और किसी नए कार्य को करने के लिए पहले परिवार की सलाह अवश्य लें। हालांकि निवेश लाभ के प्रबल योग रह सकता है। आपका व्यापार भी एकदम प्रगति करने वाला होगा। आप नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। आपके धन संबंधित समस्याएं भी अचानक से खत्म होंगी। कामकाज के सिलसिले में आपके ऊपर जिम्मेदारी का बोझ बढ़ सकता है। वकील के पास जाकर कानूनी सलाह लेने से लिए आपका अच्छा दिन रह सकता है। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा बीतेगा। आप अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। इस समय आपको अपने क्रोध को त्याग करके शांति का मार्ग धारण करने की जरूरत रह सकती है। आप सफलता को प्राप्त करने के मौके मिल सकते हैं। आपके सभी बिगड़े कार्य भी बनेंगे। आपको अपना खोया हुआ सच्चा प्यार मिल सकता है। माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आप लोगों पर बने रहेंगे। माता लक्ष्मी इस समय धरती पर ही विचरण कर रही हैं और अपने भक्तों की काफी ज्यादा तलाश कर रही हैं। ऐसे में आप लोगों के व्यापार व्यवसाय में धन दौलत की प्राप्ति होंगे, व्यवसाय के भीतर वृद्धि होंगे, आपका मन प्रसन्न होगा। आप निरंतर प्रयास करते रहें, सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। आपके द्वारा बिजनेस में किया गया निवेश उत्तम मुनाफे के साथ आपको वापस हासिल होंगे। आप अपने जीवन साथी के साथ संबंधों को बेहतरीन करने की अवश्य कोशिश करें। घर में आपके सुख समृद्धि की प्राप्ति होंगे, आपके सारे दुख तकलीफें दूर होंगे, सारे दुख दर्द भी दूर होंगे, आपके सभी सपने भी साकार होंगे। आपके जीवन में कीमती पल आ सकते हैं। घर से दूर रह रहे जातकों को घर में मिलने के मौके मिल सकते हैं। आप असाधारण व्यक्ति के रूप में नजर आ सकते हैं। आप लोगों के जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। आप लोगों के जीवन में खुशहाली रह सकती हैं। व्यापार व्यवसाय करने वालों को अच्छा ऑफर मिल सकता है, जिनसे आपको अच्छा लाभ मिल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में आपके संबंध मधुर बनेंगे। लव लाइफ के मामले में आपको सफलता मिल सकती है। आवेश में आकर कोई भी बड़ा फैसला करने से आपको बचने का प्रयास करने होंगे तथा जिनसे कि आपके जीवन में देवी देवताओं की कृपा दृष्टि बने रहेंगे, जिनसे आपकी किस्मत चमकने वाली है। आपके अच्छे स्वभाव और अच्छे नेचर के कारण हर व्यक्ति आपसे प्रभावित होंगे। आपको मनपसंद जॉब मिल सकती है, जिनसे कि आपकी आर्थिक स्थितियां सुधार हो सकती हैं। इस अवधि में आप पैसे कमाने में कामयाबी को पा सकते हैं। आने वाला समय आपका घर के तमाम बुराई को हमेशा के लिए नष्ट कर सकता है। घर के बुजुर्गों के स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ी सी मशक्कत करनी पड़ सकती है, लेकिन वक्त के साथ प्रॉब्लम का समस्याओं का समाधान भी आपको प्राप्त होने वाला है। आपके जीवन में सारे विघ्न बाधाएं भी दूर होंगे तथा आपकी परेशानी भी दूर हो सकती हैं। आपके जीवन में खुशियां आ सकती हैं। बस आपको थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत होगी। आप किसी बड़े धन लाभ का अवसर भी प्राप्त कर सकते हैं। जीवन साथी के साथ अनबन हो सकता है और आपका दिनचर्या भी प्रभावित हो सकते हैं। बच्चों के साथ आपका समय व्यतीत कर सकते हैं। बिजनेस और नए काम पर विचार कर सकते हैं। नए दोस्तों और संबंधों से फायदा होंगे। नौकरी और व्यापार के संबंधित क्षेत्रों में आपकी स्थितियां भी अब आपके लिए और अधिक बेहतर हो सकती हैं। आप काम काजों को शुरू कर सकते हैं। आपको कार्यों में सफलता मिलेंगी, लेकिन किसी भी टोका टोकी से आप थोड़े परेशान हो सकते हैं, आपका मन भी अधीर हो सकता है, आपको थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। स्थितियां स्वतः ही अपने आप ही कंट्रोल होंगी। आप में सकारात्मक ऊर्जा का संचार रह सकता है, इनसे आपका दिन भर काफी खुशियों से भरा रह सकता है। आपको कुछ समय अपने मित्रों को भी देने के प्रयास करने होंगे। फोन पर कोई बिजनेस से संबंधित डील कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी पहले से काफी बेहतर होंगे। जीवन साथी से कोई सुखद सरप्राइज मिल सकता है। विद्यार्थियों का मन भी पढ़ाई में लिखाई में लग सकता है और किसी टॉपिक को समझने में आप अपने काम धंधे में भी आपके नए अवसरों की प्राप्ति होंगी। व्यापार व्यवसाय से जुड़ी आपकी योजनाएं काफी अच्छी होंगी। आपको संतान की प्राप्ति से खुशखबरी मिल सकती है तथा आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। आपकी इज्जत पर प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। आपके अधिकांश कार्य भी अवश्य पूरे होंगे। आपके जीवन में आपकी किस्मत चमकने वाली है। माता लक्ष्मी जी की कृपा से धन दौलत की प्राप्ति होने वाली है। आप अपने अधिकांश उपक्रमों को सफलतापूर्वक पूरा कर सकते हैं। आपके पास नए अधिग्रहण हो सकते हैं जो आपको सुकून दे सकता है।